सभी को ओम शांति। आज है 6 सितंबर 2023 प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। मीठे बच्चे, सर्विस का शौक रखो, विशाल बुद्धि बन। सर्विस की भिन्न भिन्न युक्तियाँ निकालो, जो बातें बिगर अर्थ हैं उन्हें करेक्ट करो। प्रश्न, आत्मा जो अजामिल जैसी गंदी बन गई है उसको साफ करने का साधन क्या है? उत्तर में बाबा बोले, उसे ज्ञान मान सरोवर में डुबो दो। अगर ज्ञान सागर में डूबे रहे तो आत्मा की मैल साफ हो जाएगी। आज की मुरली में दो प्रश्न हैं। दूसरा प्रश्न, ब्राह्मणों के लिए सबसे बड़ा पाप कौन सा है? ब्राह्मणों के लिए सबसे बड़ा पाप कौन सा है? ब्राह्मण अगर बाप की आज्ञा न माने तो यह बहुत बड़ा पाप है। बाप की पहली आज्ञा है, तुम मुझे निरंतर याद करो, लेकिन बच्चे इसमें ही फेल हो जाते हैं। फिर माया कोई ना कोई विकर्म करा देती है। गीत है, छोड़ भी दे आकाश सिंहासन। तो बाबा ने क्या कहा कि सबसे बड़ा पाप कौन सा है? अगर बाप की आज्ञा न माने तो यह बहुत बड़ा पाप है। गीत है, छोड़ भी दे आकाश सिंहासन। ओम शांति। बच्चों की बुद्धि में क्या आता है? कौन आया है? बाप, टीचर, सतगुरु, मात पिता अक्षर तो जरूर चाहिए। मात पिता अक्षर भारत में प्रचलित है। तुम मात पिता हम बालक तेरे, तेरी कृपा से सुख घनेरे। पीछे तुम कह सकते हो बाप दादा। वैसे तो मात पिता में बाप दादा आ जाता है, परंतु नहीं, यह समझाने का तरीका है, क्योंकि बाप है, माँ भी जरूर चाहिए। क्या कह रहे हैं कि वैसे तो मात पिता में बाप दादा आ जाता है, परंतु नहीं, यह समझाने का तरीका है, क्योंकि बाप है, माँ भी जरूर चाहिए। अब माता पहले कौन है? यह है गुह्यते गुह्य बात जो कोई समझ ना सके। क्या प्रजापिता ब्रह्मा होने से भी माता चाहिए? प्रजापिता ब्रह्मा के साथ कोई प्रजापत्नी भी चाहिए? नहीं, प्रजापत्नी नहीं चाहिए, क्योंकि यह मुख वंशावली है, इसलिए ब्रह्मा की पत्नी कोई हो नहीं सकती।
ब्रह्मा की पत्नी कोई हो नहीं सकती। यह बहुत गुह्य और गंभीर बातें हैं। इसे समझने और धारण करने के लिए बुद्धि चाहिए। यह एक ही बाप है जो बच्चों के सम्मुख आते हैं। तुम तो समझते हो माता पिता बाप दादा सम्मुख आया है। बच्चे बाहर में सर्विस करते हैं, सेंटर्स पर जो रहते हैं वह यह नहीं समझेंगे कि माता पिता बाप दादा सम्मुख आए हैं। वह समझेंगे फलानी बीके व ब्रह्मा कुमारी आई है। बहुत गुह्य बात बाबा अभी समझा रहे हैं। क्या कहा बाबा ने कि बच्चे बाहर में सर्विस करते हैं, सेंटर्स पर जो रहते हैं वह यह नहीं समझेंगे कि माता पिता बाप दादा सम्मुख आए हैं। वह समझेंगे फलानी बीके व ब्रह्मा कुमारी आई है, यह मम्मा अडॉप्ट की हुई है। सबसे लक्की सितारा जगदम्बा है, ये संभालने के लिए मुख्य है, इसलिए इन पर कलश रहता है। और यह ब्रह्मा तो हो गई ब्रह्मपुत्रा मेल के रूप में, तो सरस्वती ज़रूर चाहिए। सरस्वती को ही जगदम्बा कहा जाए, इस मेल को तो जगदम्बा नहीं कहेंगे। यह बड़ा अच्छा राज है जो कोई भी गीता भागवत में नहीं है। शास्त्रों में कहानियाँ बैठ लिखी है। पाँच हजार वर्ष पहले व दो हजार पाँच सौ वर्ष पहले क्या हुआ था सो बैठ लिखते हैं। वह नाम रूप देश काल तो कुछ है नहीं, नाटक भी अनेक प्रकार के बनाते हैं। यह बाप बैठ सम्मुख अच्छी रीति समझाते हैं कि बच्चे हर एक बात को पूरा समझ जाएं। इन गीतों में भी कई बिगर अर्थ अक्षर हैं, इन गीतों में भी कई बिगर अर्थ अक्षर हैं। अब आकाश तत्व तो यह है, इसमें तो हम बैठे हैं। जिस पारलौकिक बाप को सब याद करते हैं वह कोई आकाश तत्व से आते नहीं हैं। बाबा समझा रहे हैं, अब आकाश तत्व तो यह है, इसमें तो हम बैठे हैं। जिस पारलौकिक बाप को सब याद करते हैं वह कोई आकाश तत्व से आते नहीं हैं। अगर श्री कृष्ण की आत्मा कहें वह तो यहाँ ही है। सब मुख्य मुख्य आत्माएं धर्म स्थापक आदि यहाँ ही हैं। श्री कृष्ण की आत्मा भी चौरासी वे जन्म में यहाँ ही हैं। श्री कृष्ण की आत्मा भी चौरासीवें जन्म में यहाँ ही हैं। उनकी आत्मा को तो बुला न सकें। यह परमपिता परमात्मा को बुलाया जाता है कि आओ अपना महत्व निर्वाण धाम छोड़कर वहाँ से आओ। तुम आत्माओं का सिंहासन तो महतत्व है।
क्या कह रहे हैं बाबा कि यह परमपिता परमात्मा को बुलाया जाता है कि आओ अपना महतत्व निर्वाण धाम छोड़कर वहां से आओ। तुम आत्माओं का सिंहासन तो महतत्व है, आकाश में तो तुम जीव आत्माएं रहती हो। यह मांडवा है खेल चलने का। जब गीत सुनते हो दिल में आप ही करेक्ट करते जाओ। यह तो जिन्होंने नाटक बनाए हैं उन्होंने ही फिर गीत बनाए हैं। फिल्म शूट करने वालों को भी समझाना चाहिए। किसको समझाना चाहिए? फिल्म शूट करने वालों को भी समझाना चाहिए। इसमें बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। बाबा राय देते हैं सर्विस करने के लिए। यह ड्रामा जिसने बनाया है उन्हें समझाना चाहिए। 6 सितंबर की मुरली में बाबा आगे कह रहे हैं, यह ड्रामा जिसने बनाया है उन्हें समझाना चाहिए, उनसे मिलना चाहिए, इतनी समझ चाहिए। बाप तो डायरेक्शन देंगे, बाप को तो जाकर नहीं पूछना है। बाप तुम बच्चों को डायरेक्शन देंगे, ऐसे ऐसे करो, श्रीमत पर चलो। गीत वास्तव में धरती यह भारत खंड है, भारत में ही उनका आना होता है, भारत ही उनका बर्थ प्लेस है। सभी उस निराकार फादर को ही बुलाते हैं। श्री कृष्ण तो सबका फादर नहीं है। और मुरली जो दिखाते हैं वह कोई काठ की तुतारी तो नहीं है जो कृष्ण के हाथ में देते हैं। मुरली तो वास्तव में ज्ञान की है। बहुत महीन बात बाबा कह रहे हैं कि और मुरली जो दिखाते हैं वह कोई काठ की तुतारी तो नहीं है जो श्री कृष्ण के हाथ में दे। मुरली तो वास्तव में ज्ञान की है। गॉडेस ऑफ नॉलेज सरस्वती को कहते हैं, राधे को नहीं कहेंगे, श्री कृष्ण को भी नहीं कहेंगे। यह तो जोड़ी है बाप और बच्चे की। सरस्वती को कहा जाता है goddess of knowledge. Goddess of knowledge Saraswati को कहते हैं, राधे को नहीं कहेंगे, श्री कृष्ण को भी नहीं कहेंगे। यह तो जोड़ी है बाप और बच्चे की। सरस्वती को कहा जाता है गॉडेस ऑफ नॉलेज। तो ज़रूर प्रजापिता ब्रह्मा, ब्रह्मपुत्रा भी गॉडेस ऑफ नॉलेज होना चाहिए। लेकिन ब्रह्मा के लिए तो गाया नहीं जाता, गॉड इज नॉलेजफुल कहा जाता है। ब्रह्मा नॉलेजफुल नहीं, गॉड इज नॉलेजफुल. परमपिता परमात्मा ज्ञान सागर है, तो ज़रूर अपने बच्चों को ज्ञान देंगे। पहले पहले इनमें प्रवेश कर इन द्वारा दूसरों को देते हैं। इनमें सब लकी सितारे आ जाते हैं। ज्ञान सूर्य, फिर ज्ञान चंद्रमा, यह ब्रह्मा हुए। फिर चाहिए ज्ञान चंद्रमा के नज़दीक एक सितारा जो चंद्रमा के सामने खड़ा रहता है, वह बहुत तीखा होता है।
क्या कह रहे हैं कि ज्ञान सूर्य फिर ज्ञान चंद्रमा, ये ब्रह्मा हुए। फिर चाहिए ज्ञान चंद्रमा के नज़दीक एक सितारा जो चंद्रमा के सामने खड़ा रहता है, वह बहुत तीखा होता है। उनको ज्ञान लकी सितारा कहेंगे। उनका नाम सरस्वती रखा हुआ है। सरस्वती बेटी हो गई ना, यह तो बाप भी हुआ, बड़ी नदी भी हुई, बहुत बड़ी नदी है। सब नदियों का मेल सागर में होता है, सागर और नदियों का मेला होता है। सरस्वती भी सागर में मिलती है, उनका मेला नहीं लगता है, मेला ब्रह्मपुत्रा नदी का लगता है। ये नदी वंडरफुल है, मेल है। नदी तो फीमेल को कहा जाता है। यह गुह्य राज बहुत समझने लायक है, परंतु यह बातें पहले पहले कोई को नहीं बतानी चाहिए। पहले तो लौकिक माता पिता पारलौकिक माता पिता का राज समझाना चाहिए। लौकिक माता पिता से अल्पकाल क्षण भंगुर सुख का वर्षा मिलता आया है, यह तो पक्का याद रहना चाहिए। दूसरा कोई दो बाप का राज समझा न सके, वह तो जानते ही नहीं। गाते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे। अब पिता सर्वव्यापी है तो माता कहाँ गई, यह समझने की बात है ना। मात पिता चाहिए ना, मात पिता कहा जाता है निराकार को, परंतु यह समझते नहीं कि इनको मात पिता क्यों कहा जाता है, वह तो गॉडफादर है। फिर कहते हैं एडम और ईव, एडम ही ईव है, यह नहीं समझते। प्रजापिता ब्रह्मा वही फिर माता हो जाती है। एडम और ईव अथवा आदम बीबी कहते हैं, परंतु अर्थ नहीं समझ सकते हैं। बच्चे समझ सकते हैं आदम बीबी वास्तव में यह है, बीवी सो आदम है। इनको बीवी आदम दोनों कह देते हैं, वह तो है बाप। यह बड़ी पेचीली बातें हैं। भारत में गाते भी हैं तुम माता पिता, ऐसे ही सुनी सुनाई पर गाते रहते हैं, अर्थ कुछ नहीं समझते। सतयुग को बहुत दूर ले गए हैं, लाखों वर्ष कह देते हैं। लॉन्ग लॉन्ग भी कितना, कहानी तो नज़दीक की है, नज़दीक की ही सुनाई जाती है, कहानी तो नज़दीक की ही सुनाई जाती है। तुम समझा सकते हो लॉन्ग लॉन्ग एगो यानी पाँच हजार वर्ष पहले इस भारत में देवी देवताओं का अखंड अटल सुख शांतिमय राज्य था और कोई राज्य नहीं था।
क्या हो गया? पाँच हजार वर्ष पहले इस भारत में देवी देवताओं का अखंड अटल सुखमय शांतिमय राज्य था और कोई राज्य नहीं था। यह अक्षर कोई विद्वान आचार्य कह नहीं सकते। देवी देवताओं का राज्य था, मालूम होना चाहिए कैसे स्थापन हुआ, लक्ष्मी नारायण कैसे बने, कैसे उन्हों की राजाई स्थापन हुई। उनके पहले तो कलयुग था, बरोबर। कलयुग का अंत अब है और कलयुग के बाद फिर सतयुग होगा। सतयुग सामने आ गया है, जो लॉन्ग लॉन्ग था वह सामने आ गया। चौरासी जन्म लेते लेते अब कलयुग का अंत आकर हुआ है। अभी तुमको कहेंगे पाँच हजार वर्ष पहले इन लक्ष्मी नारायण का सतयुग में राज्य था, अभी नहीं है। अभी टाइम आकर पूरा हुआ है, फिर सो लक्ष्मी नारायण का राज्य स्थापन हो रहा है। यह तुम्हारी बुद्धि में है, जिसके लिए तुम पुरुषार्थ कर रहे हो। यह है समझाने की बात। यह तो सच्ची गीता आदि इसलिए लिखी जाती है कि कोई पढ़कर रिफ्रेश होते रहें। यह जानते हैं जो लिखा जाता है वह फिर प्रायः लोप हो जाएगा। यह सच्ची गीता भी नहीं रहेगी। जो तुम लिखते हो वह सच्चा ज्ञान प्रायः लोप हो जाना है और साथ साथ शास्त्र भी सब प्रायः लोप हो जाएगा, यानी विलुप्त हो जाएगा। सतयुग त्रेता में शास्त्र होते नहीं, फिर कल्प पहले जैसे द्वापर से बने थे वैसे बनने लग पड़ेंगे। यह है भक्ति मार्ग की सामग्री। रचना की सामग्री बहुत बड़ी है। तो शिव बाबा क्या कह रहे हैं कि सतयुग त्रेता में शास्त्र होते नहीं, फिर कल्प पहले जैसे द्वापर से बने थे वैसे बनने लग पड़ेंगे। यह है भक्ति मार्ग की सामग्री। रचना की सामग्री बहुत बड़ी है। तुम ज्ञान सेकंड में ले लेते हो, सारी रचना के आदि मध्य अंत को तुम जानते हो। क्या कह रहे हैं? यह भक्ति मार्ग की सामग्री है। रचना की सामग्री बहुत बड़ी है। तुम ज्ञान सेकंड में ले लेते हो, सारी रचना के आदि मध्य अंत को तुम जानते हो। अंगे अखरे माना तिथि तारीख सहित पूरा हिसाब किताब है। चौरासी जन्म सब नहीं लेते हैं, कोई सत्तर लेते, कोई साठ लेते, कोई दो भी लेते हैं। वह सारा मिनिमम और मैक्सिमम का हिसाब है। पीछे आने वालों के जरूर नंबरवार थोड़े थोड़े जन्म होंगे, उसका फिर विस्तार करना फालतू हो जाता है। तुम बच्चे नटशेल में समझ सकते हो। चौरासी लाख जन्म तो है नहीं। कितने लाख जन्म नहीं है? चौरासी लाख। चौरासी जन्म भी हर एक नहीं ले सकते हैं। ऐसे ही सिर्फ कह देते हैं चौरासी का चक्र है। चौरासी जन्म भी एक नहीं ले सकते, ऐसे ही सिर्फ कह देते चौरासी का चक्र है।
माना बाबा कह रहे हैं कि चौरासी जन्म भी हर एक नहीं ले सकते। चौरासी लाख जन्मों का चक्र नहीं गाया जाता। पाप कपट की छाया पड़ गई है। अब रावण का राज्य है ना, आत्मा पर मैल की छाया पड़ते पड़ते अब बिल्कुल ही अजामिल हो गए हैं। इतनी मैल चढ़ी है जो साफ होती ही नहीं। क्या कहा? आत्मा पर मैल की छाया पड़ते पड़ते अब बिल्कुल ही अजामिल हो गए हैं। इतनी मैल चढ़ी है जो साफ होती ही नहीं। उस मैल को निकालने लिए फिर गाया हुआ है ज्ञान मान सरोवर उसमें डूबा रहे। ज्ञान मान सरोवर उसमें डूबा रहे। जैसे जंक लगती है तो उनको उतारने के लिए घासलेट में डाला जाता है, यह भी जंक लगी है, इसलिए ज्ञान सागर में डूबे रहो। कोई पानी की नदी का व सागर की बात नहीं है, कोई पानी की नदी व सागर की बात नहीं है। ज्ञान सागर जो ज्ञान देते हैं उस ज्ञान में तत्पर रहना है। गृहस्थ व्यवहार को भी संभालना है। गृहस्थ व्यवहार को भी क्या करना है? संभालना है। उसमें कोई मत चाहिए तो लेते रहो। हर एक का कर्म बंधन अपना अपना है। सर्जन सबके लिए एक ही दवा नहीं देते हैं। हर एक का कर्म बंधन, हर एक की बीमारी अपनी अपनी है। यह पांच विकारों की बीमारी महाभारी है। इस बीमारी को कोई जानते ही नहीं। बाबा कह रहे हैं इस बीमारी को जानते ही नहीं। यह कब से शुरू होती है? आत्मा को बीमारी लगने से शरीर को भी बीमारी लग जाती है। आत्मा को, आत्मा को क्या हो जाती है? बीमारी लगने से शरीर को भी बीमारी लग जाती है। आत्मा में दुख पड़ता है तो शरीर में भी पड़ जाता है। यह बातें शास्त्रों में नहीं है, वह तो भक्ति मार्ग का भक्ति कांड है। भक्ति का भी बाबा ने बताया है कि पहले होती है अव्यभिचारी भक्ति, फिर रजोगुणी व्यभिचारी भक्ति। पहले किस टाइप की भक्ति होती है? पहले होती है अव्यभिचारी भक्ति, फिर रजोगुणी व्यभिचारी भक्ति, फिर व्यभिचारी तमोगुणी भक्ति। जैसे जैसे भक्तों की अवस्था वैसी भक्ति भी हो जाती है। ज्ञान ऐसे, ज्ञान भी ऐसे उतरता है। पहले सोलह कला, फिर चौदह कला, फिर बारह कला। प्रारब्ध जो बनती है वह फिर उतरती जाती है। तुम बच्चे जानते हो यह कमाई है, कमाई में विघ्न पड़ते हैं, दशाएं बदलती हैं। पूछते हैं हमारे ऊपर कौन सी दशा बैठी हुई है, फिर वह लोग बतलाते हैं इस सच्ची कमाई में भी बच्चों पर दशाएं बैठती हैं। कोई पर राहु की दशा बैठती है, काला मुंह कर लेते हैं। बृहस्पति की दशा थी, फिर माया ने थप्पड़ लगाया, तो राहु की दशा बैठ गई, काम में घिरा और फट से राहु का ग्रहण लगा, ताला बंद हो जाता है। यह गुप्त कड़ी सजा। वह फिर कभी कह नहीं सकेंगे कि भगवान वाच काम महाशत्रु है। संन्यासी भी काम महाशत्रु के कारण ही स्त्री को छोड़ चले जाते हैं। यह भी निवृत्ति मार्ग की पवित्रता भारतवासियों के लिए अच्छी है। यह भी निवृत्ति मार्ग की पवित्रता भारतवासियों के लिए अच्छी है। भारतवासी ही पवित्र से अपवित्र बनते हैं, तो उन्हों को थमाने के लिए यह संन्यासी हैं। मरम्मत के लिए यह पवित्रता है। पवित्रता की ताकत से ही सृष्टि इतना चलती है। अभी तो वे भी पतित बन पड़े हैं, तुम्हें उनकी भी सर्विस करनी है। सर्विस का तुम बच्चों को बहुत बहुत शौक रहना चाहिए। बेकायदे कोई भी चलन नहीं चलने हैं। क्या कहा बाबा ने कि बेकायदे कोई भी चलन नहीं चलनी है। भल पुरुषार्थी हो, संपूर्ण तो कोई नहीं बना है, कुछ न कुछ पाप होते रहते हैं। बाप की आज्ञा न माना यह भी बड़ा पाप है। बाप का फरमान है निरंतर मुझे याद करो। जानता हूँ कि कर नहीं सकेंगे, परंतु तुम पूरा पुरुषार्थ ही नहीं करते हो। जो करेंगे वो अच्छा पद पाएंगे। अच्छा मीठे मीठे सिखी लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग नमस्ते नमस्ते ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार, पांच विकारों की बीमारी से मुक्त होने के लिए सर्जन की राय लेते रहना है। आत्मा पर कोई बीमारी न लगे इसकी संभाल करनी है। सच्ची कमाई करनी और करानी है। कोई भी बेकायदे चलन नहीं चलनी है। राहु की दशा कभी ना बैठे इसके लिए बाप के फरमान पर सदा चलना है। क्या कहा बाबा ने? राहु की दशा कभी ना बैठे इसके लिए बाप के फरमान पर सदा चलना है। तो बाबा ने कहा कि बाप की फरमान पर सदा चलना है। वरदान, याद और सेवा द्वारा सब चक्करों को समाप्त कर क्षमा पर फिदा होने वाले सच्चे परवाने भव। याद और सेवा द्वारा सब चक्करों को समाप्त कर क्षमा पर फिदा होने वाले सच्चे परवाने भव। जो बच्चे याद और सेवा में सदा बिजी रहते हैं वह सभी चक्करों से सहज ही मुक्त हो जाते हैं। वह सभी चक्करों से सहज ही मुक्त हो जाते हैं। कोई भी चक्र रहा हुआ होगा तो चक्कर ही लगाते रहेंगे।
क्या कह रहे हैं बाबा कि याद और सेवा द्वारा सब चक्करों को समाप्त कर क्षमा पर फिदा होने वाले सच्चे परवाने भव। जो बच्चे याद और सेवा में सदा बिजी रहते हैं, वह सभी चक्करों से सहज ही मुक्त हो जाते हैं। कोई भी चक्र रहा हुआ होगा तो चक्कर ही लगाते रहेंगे। कभी संबंधों का चक्कर, कभी अपने स्वभाव संस्कार का चक्कर। ऐसे व्यर्थ के सभी चक्कर समाप्त तब होंगे जब बुद्धि में सिवाय क्षमा के और कुछ भी न हो। क्षमा पर फिदा होने वाले क्षमा के समान बन जाते हैं। ऐसे फिदा होने वाले अर्थात समा जाने वाले ही सच्चे परवाने हैं। ऐसे फिदा होने वाले अर्थात समा पर, क्षमा पर फिदा होने वाले, कौन, किस पर फिदा होने वाले? ऐसे क्षमा पर फिदा होने वाले अर्थात समा जाने वाले ही सच्चे परवाने हैं। स्लोगन है, जो सच्चे पारस बने हैं उनके संग में लोहे सदृश आत्माएं भी सोना बन जाती हैं। अच्छा, सभी को ओम शांति।